हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों अब इस पार्ट में मैं जितनी एग्जाम्पशन करा दूंगा सर मेरी तरफ से उतनी फ़िलहाल इनफ है। बाकी थोड़ी बहुत एग्जाम्पशन आपको होमवर्क में दूंगा सर, जो घर पे पढ़नी है। और अब सर थोड़ा फास्ट रीडिंग करेंगे सर, उतना ही पढ़ेंगे जितना एग्जाम में पूछता है, और वैसे ही पढ़ेंगे जैसा आप लास्ट डे ऑफ एग्जाम में पढ़ेंगे और सेल्फ स्टडी करते समय पढ़ेंगे, ठीक है सर। तो अभी सर मैं आपकी बुक में सबसे लास्ट में आ गया हूँ सर, पेज 4.62 पे आ गया हूँ सर। एग्जाम्पशन का टॉपिक है आपका सर। ये कहता है अदर एग्जाम्प्ट सर्विस, कुछ एग्जाम्प्ट सर्विसेज के बारे में बता रहे हैं, जैसे transfer of a going concern. मतलब इसमें क्या होता है ये सर, ये कहता है कि मान लो कोई एग्जिस्टिंग बिजनेस था वीएम लिमिटेड, वीएम लिमिटेड जो है वो एमएम लिमिटेड को अपना बिजनेस दे दे रहा है, लेकिन ये बिजनेस बंद नहीं हो रहा, ये अपनी असेट्स, लाइबिलिटीज़ और जो भी चीज़ें हैं सब कुछ ट्रांसफ़र कर दे रहा है एज अ होल, मतलब सब कुछ दे रहा है, ठीक है सर। तो इस केस में क्या होता है कि ये जो बेचते समय सर्विस दी जा रही है इन्हें, ठीक है, गुड्स दिया जा रहा है, ये गोइंग कंसर्न में आ रहा है, इसलिए इसे एग्जाम्प्ट रखा गया है। ये एंट्री नंबर टू आपसे कहती है सर। और पढ़ना है उसके लिए सर होमवर्क है, आपको एक बार रीडिंग दे देनी है, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। मैं मोटी मोटी बातें बताऊंगा, वो बताऊंगा जो एग्जाम के लिए ज़रूरी है। अब तक जो पढ़ लिया एग्जाम का पेपर उसी से सेट होता है, लेकिन कुछ पॉइंट छूट ना जाए इसलिए मैं आपको यहाँ पे कवर करवा रहा हूँ। उसके बाद है sir nine B, nine B क्या कहता है, supply of service associated with transit cargo to Nepal and Bhutan, ठीक है। इसका मतलब क्या है, सप्लाई ऑफ सर्विस मतलब आप सर्विस दे रहे हो, एसोसिएटेड मतलब जो कि जुड़े हुए हैं, विथ ट्रांजिट मतलब लाने ले जाने का काम। क्या है सर, कार्गो, ट्रांजिट कार्गो मतलब हम कार्गो से लाते ले जाते हैं, कहाँ सर, नेपाल से भूटान, मतलब आप नेपाल से भूटान ट्रांजिट करवा रहे हो कार्गो के थ्रू, और आप ऐसे काम में एसोसिएट करते हो, जुड़े हुए हो, तो भैया यहाँ पे क्या कहेंगे हम कि ये एग्जाम्प्ट माना जाएगा। ट्वेल्व है sir service by of renting of residential dwelling of use as residence. इसमें सर छोटा सा आपको पढ़ना है, वो ये कि आप अपना घर रहने के लिए दे रहे हो, ठीक है। इसमें सर एक चीज़ समझनी है कि घर देने और होटल देने में क्या अंतर होता है। होटल जो होते हैं वो पर डे के हिसाब से दिए जाते हैं, लेकिन जो घर दिए जाते हैं वो मंथली बेसिस पे दिए जाते हैं। और कभी भी किसी को घर दिया जाता है तो हम उसकी पूरी चीज़ें चेक करके इस तरीके से देते हैं कि वो लॉन्ग टर्म में एक साल, दो साल, दस साल हमारे यहाँ रहेगा एज अ किराएदार, टेनेंट वो हमारे यहाँ रहने वाला है। तो सर इस केस में ये सर्विस जो है इसे एग्जाम्प्ट रखा गया है, ठीक है, ओके सर ये बात यहाँ पे हो गई। उसके बाद फोर्टीन पॉइंट है सर, फोर्टीन है sir service by a hotel. एक होटल आपको सर्विस दे रहा है, इन दे रहा है या गेस्ट हाउस दे रहा है, मतलब इनमें से कोई भी, होटल, इन या गेस्ट हाउस। आपको कैसे याद रखना है, होटल याद रखो काफ़ी है। क्लब दे रहा है या फिर कम साइट दे रहा है, इसमें क्लब वर्ड याद रखिए सर, एग्जाम में होटल या क्लब से क्वेश्चन बनेगा। By whatever name called, यानी जो भी पसंद हो अजी फरमाना, ठीक है सर, कुछ भी नाम रख सकते हो आप। फॉर रेजिडेंशियल और लॉजिंग पर्पस, कि भैया वो रहने के लिए फैसिलिटी दे रहा है, रेजिडेंशियल और लॉजिंग पर्पस मतलब रहने के लिए दे रहा है कि भैया रेजिडेंशियल होता है आप आके रह रहे हो, लॉजिंग पर्पस क्या होता है कि मान लो मैं अभी आज चला जाता हूँ गोवा चला जाता हूँ या फिर कोलकाता या बॉम्बे चला जाता हूँ, वहाँ ले आ, जब मैं जाऊँगा तो मैं तीन दिन के लिए जाऊँगा, तो फिर मैं क्या करता हूँ अपना सामान रखने के लिए किसी होटल में सामान रख देता हूँ। तो रेजिडेंशियल मतलब मैं खुद रुक रहा हूँ वहाँ पे, लॉजिंग पर्पज़ मतलब मैं अपना सामान रख रहा हूँ। और having value of supply of a unit accommodation below one thousand per day और इक्विवेलेंट, कि अगर उसका किराया जो वो मुझसे चार्ज कर रहे हैं वो एक हज़ार रुपये या उससे कम है, ठीक है, तो भैया इसे आप क्या कहोगे, आप इसे एग्जेम्पशन में रख दोगे, ठीक है। उसके बाद है service by way of giving on hire. क्या हायर पे दिया जा रहा है सर? ये कह रहे हैं to a state transport undertaking a motor vehicle mean to carry more than twelve passenger, कि मतलब यातायात के कई जगह देखो गाड़ियाँ नहीं चल पाती हैं, बसें मेट्रो नहीं चल रही हैं, तो वहाँ पे छोटे छोटे कैब टाइप के होते हैं, ठीक है, वैन टाइप की होती है, ठीक है, कुछ जगह एक बुलेरो करके गाड़ियाँ चलती हैं यूपी बिहार में, तो वो अपने पैसेंजर को बैठा लेते हैं, बीस पच्चीस रुपये पचास रुपये लेते हैं और वो उनको डेस्टिनेशन तक पहुँचाते रहते हैं, ये उसके लिए बात कर रहे हैं, ठीक है। ओके, तो सर ये इतना ज़्यादा आपके लिए ज़रूरी नहीं है, ये वाला पॉइंट जरूर पढ़ सकते हो सर, एग्जाम के लिए स्पेशल है। ये कहता है motor vehicle for transport of student faculty and staff. तो सर ये थी एक ट्रांसपोर्ट सर्विस, क्या ट्रांसपोर्ट सर्विस, तो आप इसमें लिख लो sir link with, link with school and college study. इसका मतलब क्या है सर, आपने स्कूल वाला पढ़ा था मेरे साथ कि स्कूल में हायर सेकेंडरी स्कूल है, कॉलेजेस है, या फिर वोकेशनल कोर्सेज है, उसके बारे में वो कह रहा है कि भैया आप स्टूडेंट्स वगैरह को लाने ले जाने की फैसिलिटी दे रहे हो और स्टूडेंट को ना देके मतलब उस कॉलेज को, उस स्कूल को, किसी को भी जो सर्विस दे रहे हो आप, और कहाँ पे सर, कहाँ तक के लिए है ये, by way of pre school education, उन एजुकेशन इंस्टीट्यूशन को जो कि प्री स्कूल एजुकेशन या up to higher secondary education, यानी सिंपल सी बात है सर क्लास ट्वेल्थ तक की बात आप कर सकते हो, क्लास ट्वेल्थ तक के जो स्कूल है उनको अगर आप ये सर्विस दे रहे हो, क्या सर्विस है सर कि आप बच्चों को, स्टाफ को, फैकल्टी को ला रहे हो, ले जा रहे हो, तो ये सर्विस एग्जाम्पशन में रखी गई है। एग्जाम के लिए याद रखना है सर। सर जो आप हमारी बुक लेंगे या अच्छे ऑथर की बुक लेंगे, वो इस वाले को स्कूल वाला जो ऊपर हेड पड़ा था हमने उसमें ऐड कर देते हैं, ठीक है। आपको मेरी बुक में भी ये ऊपर ही मिलेगा, सबसे ऊपर, ठीक है, सबसे ऊपर यानी स्कूल वाली हेडिंग में मिलेगा, अलग से नहीं मिलेगा ये। ये बहुत अच्छा था सर, ये वाला याद रखना है आपको। उसके बाद सर नीचे sir service by way of access to road, bridge और पेमेंट ऑफ टोल चार्जेस। इसका मतलब यही है सर कि जब आप किसी रोड से जा रहे हो, जैसे हमारा सर दिल्ली है, दिल्ली से मथुरा जाते हैं सर कुछ लोग, भगवान कृष्ण का जन्म स्थल मथुरा वृंदावन, तो वहाँ पे जब जाते हैं सर बीच में टोल चार्जेस आते हैं आगरा वगैरह के और अदर के, तो वो टोल चार्जेस जो आपसे लेते हैं उस पर वो जीएसटी चार्ज नहीं करेंगे।
ट्वेंटी थ्री है service by way of access और रोड ब्रिज और पेमेंट ऑफ एनुइटी, ठीक है। तो ये सेम उसी का बड़ा भाई बना दिया। Service access to a road, मतलब रोड एक्सेस करने की परमिशन या ब्रिज एक्सेस करने की परमिशन आपको दी जा रही है। पेमेंट ऑफ एनुइटी, जो भी उसके बदले में आप भुगतान कर रहे हो उस पर जीएसटी चार्ज नहीं किया जाएगा। सर एग्जाम में क्या इसी स्पीड से पढ़ना है? डेफिनेटली सर, ये वाले हेड सारे इसी स्पीड से ही पढ़ने हैं, इससे स्लो पढ़ोगे तो सर एग्जाम में आप सिलेबस कवर नहीं कर पाओगे सर, ठीक है। ट्वेंटी फिफ्थ है sir transmission distribution of electricity by an electricity transmission distribution utility. इसका मतलब क्या है सर? सर जैसे यहाँ पे जैसे आप, आप ये मान के चलो डी एच, ठीक है, बी एन और बहुत सारे ऐसे होते हैं जो कि आपकी इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइडर होते हैं। मतलब गवर्नमेंट क्या करते हैं, अपनी एक ऑर्गेनाइजेशन बना लेते हैं। ट्रांसमिशन मतलब होता है भेजना, डिस्ट्रीब्यूशन होता है बांटना। मतलब मान लो अब आपका एक इलाका है, मान लीजिए आपका ये एक बिहार हो गया, एक यूपी हो गया, एक दिल्ली हो गया, तो ये इलेक्ट्रिसिटी जो गवर्नमेंट अपने एरिया में बनवा रही है, अपना एरिया मतलब अपनी जो लोकेशन है वहाँ से वो भिजवाती है, ठीक है। ट्रांसमिशन होता है इलेक्ट्रिसिटी डेली बेसिस पे भेजना, डिस्ट्रीब्यूशन होता है इनकी नेटवर्किंग वगैरह फैलाना। तो ऑफ इलेक्ट्रिसिटी बाय ना इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन यूटिलिटी। तो सर ये कौन काम कर सकता है? ऑब्वियसली गवर्नमेंट ही करती है, बट गवर्नमेंट आने वाले टाइम में इन्हें प्राइवेट करती जा रही है ताकि लोगों को अच्छे तरीके से लाइट की फैसिलिटी मिले और ट्वेंटी फोर आवर्स वगैरह जो लाइट वगैरह है वो मिले। और मोदी जी के सर इस बारे में मैं सराहना दूंगा कि यूपी बिहार में उन्होंने ये बहुत अच्छा काम करवाया। पहले वहाँ लाइट की बहुत दिक्कत होती थी, लेकिन आज के टाइम में वहाँ भी दिल्ली जैसे, पुणे जैसे, बाकी एरिया जैसे लाइट की फैसिलिटी दे दी गई है। अब वहाँ पे भी अच्छे से लाइट एक्सेस मिलता है सर, ट्वेंटी फोर आवर्स अप्रॉक्स मिल रहा है अब, काफ़ी अच्छा करवा दिया मोदी जी ने। तो वही वो कहा गया कि लाइट हमें कैसे याद रखना है सर एग्जाम के लिए, हमें ऐसे याद रखना है कि भैया लाइट वगैरह की फैसिलिटी सर वर्ड याद रखना है, ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन है, ठीक है। तो ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन का काम कोई भी यूटिलिटी करवा रही है जो कि ऑथराइज्ड है तो उस पर जीएसटी चार्ज नहीं कर रहे हैं, ठीक है, ओके। अब हाउएवर इन द, अब ये वाली बात यहाँ पे स्टार लगाइएगा, फाइव स्टार यहाँ पे लगाइएगा, ये बच्चे नहीं पढ़ के जाएंगे। However in this regard CBIC has clarified that other service provided by discoms distribution companies to consumer against charges are liable to GST. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या है सर, आपको समझना पड़ेगा, ये मतलब नहीं समझ में आता। मान लो मोदी जी, एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ, मोदी जी ने क्या किया, एक एरिया में इलेक्ट्रिसिटी का जन्म करवाया, मतलब इलेक्ट्रिसिटी क्रिएट करवा रहे हैं, वहाँ से वो दिल्ली भिजवा रहे हैं, वहाँ से वो बिहार भिजवा रहे हैं, वहाँ से वो पुणे भिजवा रहे हैं, वहाँ से वो महाराष्ट्र भिजवा रहे हैं। तो मोदी जी ने ये इलेक्ट्रिसिटी भिजवा दी, लेकिन अब दिल्ली में जो दिल्ली का एरिया है जहाँ पे कस्टमर को ये एक्सेस की फैसिलिटी मिल रही है कि वो इलेक्ट्रिसिटी यूज़ करें, अब मोदी जी ने दिल्ली डिपार्टमेंट को, मोदी जी ने बिहार डिपार्टमेंट को, मोदी जी ने पुणे डिपार्टमेंट को, यूपी डिपार्टमेंट को, तो इन डिपार्टमेंट को जो आपस में इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूट करवाई है, ट्रांसमिट करवाई है, उस पर जीएसटी नहीं है, यहाँ पे जीएसटी नहीं है। बट जब ये ही डिपार्टमेंट कंज्यूमर्स को, यानी हम जैसे आम जनता को जब देंगे इलेक्ट्रिसिटी तो उस पर जीएसटी लगेगा, वो ये कहने की कोशिश कर रहे हैं सर, ठीक है, ओके। अब इसमें जो एप्लीकेशन फीस लगती है रिलीजिंग कनेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, इस पर जीएसटी है, ठीक है। रेंटल चार्जेस जो मंथली आपका बिल आता है उस पर इलेक्ट्रिसिटी पे जीएसटी है, ठीक है। और बाकी ये दो चीज़ें तो एग्जाम में, अब कई बार सर डुप्लीकेट बिल वगैरह भी इशू होता है, डुप्लीकेट बिल मतलब एक बिल खो गया तो वो आपको दूसरा बिल इशू करके देंगे, तो सर उस पर भी जीएसटी है, ठीक है। आपका मीटर कहीं शिफ्ट करवाना है सर, आगे सर आपका जो लेबर चार्जेस वो कह रहा है कस्टमर फॉर शिफ्टिंग मीटर्स और शिफ्टिंग ऑफ सर्विस लाइंस, मतलब आपका घर कई बार चेंज हो जाता है, ए ब्लॉक से बी ब्लॉक में घर शिफ्ट हो रहा है, तो घर शिफ्ट हो रहा है सर तो मीटर चेंज करवाने पड़ते हैं, तो उसके भी ऊपर जो लग रहा है जीएसटी चार्जेस उस पर भी लगते हैं। टेस्टिंग फीस की मीटर वगैरह सही है, आपकी इलेक्ट्रिसिटी चल रही है नहीं चल रही है, वायर्स वगैरह ख़राब तो नहीं है, सब कुछ सही है नहीं है, तो उसके लिए भी जो सर्विस दी जाती है उस पर जीएसटी है। तो सर ये याद रखना एग्जाम के लिए, सर ये इंपॉर्टेंट है, हाँ जी यहाँ पे आप लिख सकते हो इंपॉर्टेंट, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट था। उसके बाद सर फोर्टी सेवन ए आप पढ़ लोगे आप मेरे साथ, फोर्टी सेवन ए से पहले आ, ये देखो सर फोर्टी नाइन पहले दिखाता हूँ मैं आपको। फोर्टी नाइन आपसे कहता है कि कलेक्टिंग और प्रोवाइडिंग न्यूज़, आप न्यूज़ कलेक्ट कर रहे हो या न्यूज़ प्रोवाइड करवा रहे हो, जीएसटी नहीं लगता, ठीक है। पब्लिक लाइब्रेरीज वगैरह की सुविधा दे रहे हो, इस पर जीएसटी चार्ज नहीं किया जाता, ठीक है। <clears throat> ये दो चीज़ें आपको एग्जाम के पॉइंट से याद रखनी है। इसके बाद आपको क्या याद रखना है, service by way of licensing, registration और analysis of testing of food sample supplied by the food safety and standard authority. इसका मतलब क्या है कि भैया कई बार खाने की जांच पड़ताल होती है कि भैया ये यहाँ का जो खाना है वो शुद्ध है, इसे खा के कोई बीमार नहीं होगा, तो इस टाइप की भी सर्विस गवर्नमेंट के द्वारा दी जाती है कि वो खाने को ऑथराइज करती है कि यहाँ का खाना ठीक है या नहीं है, तो इस टाइप की सर्विसेज पे भी जीएसटी नहीं लगेगा, ठीक है सर, ओके। उसके बाद देखो सर क्या क्या है। अब यहाँ पे अगला याद रख सकते हो सर, बिजनेस एग्जीबिशन की सर्विस है जो कि आउटसाइड इंडिया हो रही है, तो इस पर भी जीएसटी नहीं लगेगा। स्लॉटरिंग ऑफ एनिमल्स, सर एक वर्ड होता है कसाई वर्ड, मतलब जो जानवर को काटते हैं, ठीक है, तो उनकी सर्विसेज पे भी आपका जीएसटी नहीं चार्ज किया जाता। प्री कंडीशन, प्री कूलिंग और रिपनिंग, वैक्सिंग, रिटेल पैकिंग और लेबलिंग और फ्रूट एंड वेजिटेबल्स, इन पे भी आपका जीएसटी नहीं आता। तो सर ये आपका एग्रीकल्चर वाला जो हेड था वहाँ पे भी आपने इसे पढ़ा होगा, तो ये वहीं से उठ के आया हुआ है, ठीक है, वहाँ पे आप जाके कर सकते हो। और कोल्ड कोल्ड चेन डेवलपमेंट का जो काम है उस पर जो सर्विस दी जा रही है उस पर भी जीएसटी नहीं है। सर इसमें क्या होता है, इसमें होता है कि देखो कई बार जैसे यहाँ से कोई भी जैसे टमाटर वगैरह हो गया, टोमेटोज हो गए, पोटेटोज हो गए, मान लो बिहार से दिल्ली भेजे जा रहे हैं, पुणे भेजे जा रहे हैं, तो वो ज़्यादा दिन तक वैसे ही रहेंगे तो ख़राब हो जाएंगे, तो कोल्ड चेन फैसिलिटी लगाई जाती है ताकि जो सामान है वो टाइम से वहाँ पे पहुँच सके बिना ख़राब हुए। तो भैया वहाँ पे भी जीएसटी चार्ज नहीं किया जाता।
फॉरेन डिप्लोमेटिक मिशंस वगैरह है तो इस पर भी जीएसटी चार्ज नहीं किया जाता। एम्बेसीज जिसे आप कहते हैं। Providing information under RTI act, मतलब कि अगर सर्विस दी जा रही है किसी को राइट और टू इंफॉर्मेशन एक्ट के अंतर्गत, तो उस पर भी जीएसटी आप चार्ज नहीं करोगे, ठीक है। फिर सर स्पोर्ट्स बॉडी का एक आ गया, तो स्पोर्ट्स बॉडी में आपको सिखाया जाता है कि कोई भी इंडिविजुअल है as a player, referee, umpire, coach, team manager और उसके पार्टिसिपेशन, वो किसी स्पोर्ट इवेंट में भाग दे रहे हैं जो कि ऑर्गेनाइज किया गया है रिकॉग्नाइज स्पोर्ट्स बॉडी के तहत, तो उसको भी जीएसटी चार्ज नहीं किया जाएगा। या एक रिकॉग्नाइज बॉडी ही, एक रिकॉग्नाइज्ड बॉडी ही दूसरी रिकॉग्नाइज्ड बॉडी को अगर ये फैसिलिटी दे रही है, ठीक है, स्पोर्ट्स इवेंट करवाने की, रिकॉग्नाइज सर वर्ड देखना एग्जाम में जरूरी है कि रिकॉग्नाइज स्पोर्ट्स बॉडी क्या है, ठीक है। और ये वर्ड क्या है सर, ये आपका होमवर्क है। रिकॉग्नाइज का मतलब क्या है सर, रिकॉग्नाइज का मतलब ये आपका होमवर्क रहेगा, आप पढ़ोगे, एग्जाम के पर्पज से जरूरी नहीं है, लेकिन वर्ड रिकॉग्नाइज पता होना चाहिए कि मतलब जिसे गवर्नमेंट ने स्टैब्लिश किया है, इसका मतलब ये है, ठीक है, ओके। उसके बाद है operation of the common biomedical waste treatment facility. इसका मतलब क्या होता है कि जो हॉस्पिटल्स होते हैं उसमें कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जैसे इंजेक्शन्स हो गए, पट्टियाँ हो गई, मलहम हो गए, किसी का ऑपरेशन हुआ उसमें सर्जरी में जो भी इक्विपमेंट्स यूज़ हुए, तो उनको सर हम क्या करते हैं, वेस्ट ट्रीटमेंट फैसिलिटी, मतलब उसको हम क्या करते हैं, ख़त्म करते हैं ताकि वो इन्फेक्शन वगैरह ना फैलाए। तो इस टाइप की सर्विस दी जा रही है, तो इस पर भी जीएसटी चार्ज नहीं होता, ठीक है। पब्लिक कन्वीनियंसेस, इसका मतलब टॉयलेट्स वगैरह जो अवेलेबल करवाए जाते हैं पब्लिक में, मेट्रो वगैरह के पास या फिर, अ, बस स्टैंड के पास या एरिया में जहाँ पे ये सुविधाएं नहीं होती, तो उस पर भी जीएसटी नहीं लगता, ओके। बाकी सर अदर एग्जाम्पशन है, इसमें कोई इंपॉर्टेंट है सर, देख लेता हूँ सर, नहीं सर, इसे आप कंप्लीटली इग्नोर कर सकते हो। अभी इसमें कोई वैसा पॉइंट नहीं है जो आपके एग्जाम के पॉइंट से ज़रूरी है, यहाँ पे आप नहीं पढ़ोगे तो भी चलेगा। सर मैंने इसमें आपको इतनी सारी एग्जाम्पशन फटाफट बताई है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सर सफिशिएंट है, ठीक है, ओके। चलिए सर, चलिए सर, आ, अब हम यहाँ पे देखते हैं, एंट्री नंबर 22। ये क्या कह रहा है सर, ये कह रहा है सर्विस बाय अनइनकॉर्पोरेटेड बॉडी और एनपीई, मतलब एनपीओ जिसे आप जानते हैं, मतलब ये वो लोग हैं जो प्रॉफिट पर्पस के लिए काम नहीं करते। तो अगर इनके द्वारा कौन-कौन सी सर्विस है सर, से-, सर्विस नंबर 77 और 77 ए, अगर ये सर्विस दी जा रही है तो इस पर जीएसटी चार्ज नहीं किया जाएगा। सर्विस बाय अनइनकॉर्पोरेटेड बॉडी और a non profit entity registered under any law, किसी भी लॉ में आप रजिस्टर्ड हो, जीएसटी भी हो सकता है या कोई कंपनी लॉ या कोई भी एक्ट, या फिर ट्वेल्व डबल ए, सर याद है आपको एनपीओ ट्वेल्व डबल ए में भी रजिस्टर्ड हो सकता है, income tax act. Of the time being in force its own member by of reimbursement of charges और शेयर ऑफ कंट्रीब्यूशन। कई बार क्या होता है कि ये जो अनकॉर्पोरेटेड बॉडी है, जैसे कोई भी सभा बैठाई गई, सभा इन द सेंस मीटिंग रखी गई, तो ये आपस में जब जाते हैं ना तो ये सब्सक्रिप्शन पे करते हैं। एक वर्ड आपने सीखा होगा अकाउंट में, सब्सक्रिप्शन, ठीक है।
सब्सक्रिप्शन मतलब जो मेंबर्स होते हैं वो खुद ही उस ऑर्गेनाइजेशन को पैसे देते हैं। तो वो कह रहा है कि जो भी इनको पैसे दी ये दे रहे हैं इन रिटर्न, जो भी उनको चाय पानी और जो भी उनको नाश्ता पानी मिल रहा है, उसके बदले में अगर वो पचहत्तर सौ तक है तो इस पर कोई भी जीएसटी चार्ज नहीं होगा। लेकिन पचहत्तर सौ से ज़्यादा है, ठीक है, तो उस पर जीएसटी चार्ज होगा, ठीक है, ओके। ये वाली बात बस इतनी याद रखनी है और इससे ज़्यादा नहीं है। बस यही है कि आपको एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पूछेगा कि मान लो अ, सत्या लिमिटेड, मोदी लिमिटेड, या फिर मान के चलिए आपके पतंजलि लिमिटेड है और एक एनपीओ है या अनइनकॉर्पोरेट बॉडी है, वो किसी अपने मेंबर को क्या कहते हैं कोई भी सर्विस दे रही है, उसके बदले वो लोग पैसे दे रहे हैं, बताओ वो टैक्सेबल है या नहीं है। तो आप देखोगे पचहत्तर सौ के लिमिट क्रॉस हो रहा है तो टैक्सेबल है, जीएसटी लगेगा, पचहत्तर सौ तक है तो जीएसटी नहीं लगेगा, ओके। उसके बाद service provide by unincorporated body to और non profit entity registered under any law for time being in force, engage in activities relating to labour और फार्मर, ठीक है, एग्रीकल्चर वर्ड आ गया, या promotion of trade, commerce, industry, agriculture, art, ठीक है, to its own member against consideration in the form of membership fee up to an amount of one thousand. इसका मतलब क्या है सर कि ये बात कर रहे हैं एक ऐसे अनइनकॉर्पोरेटेड बॉडी या एनपीओ की जो कि उस समय टाइम बीइंग इन फोर्स मतलब जो उस समय चलाई जा रही है उनके द्वारा, अंडर एनी लॉ ये हो सकते हैं। वो कह रहे हैं एग्रीकल्चर और लेबर वगैरह के वेलफेयर के काम कर रहे हो आप, ठीक है सर, आपको जीएसटी नहीं देना। या फिर आप प्रमोशन करवा रहे हो क्या किसी भी ट्रेड का, कॉमर्स का, इंडस्ट्री का, तो आप इस तरीके की कोई भी एक्टिविटी करवा रहे हो तो हम उसे एग्जाम्पशन देते हैं। अगर बाई चांस आपका मेंबर आपको कोई पैसे दे रहा है और वो अमाउंट एक हज़ार से ज़्यादा नहीं है तो सर ये एग्जाम्पशन में रखा गया है। ओके सर, समझ में आ गया, thank you thank you thank you thank you thank you, समझ में आ गया आपको। सर देखिए ये एंट्री नंबर इक्यावन पढ़ते हैं सर। अब पढ़ने वाला काम देखो मैं जितना पढ़ा दूँ इस वीडियो में काफ़ी है, इसके बाद आपका होमवर्क रहेगा। एटलीस्ट ये जो बोल्ड लेटर में हो ना इन्हें जरूर पढ़ लेना, बाकी कुछ पढ़ना मत पढ़ना, आपका सफिशिएंट हो चुका है सर एग्जाम के पर्पज से। आगे sir service by way of right to admission. Right to admission मतलब देखने की परमिशन, जैसे सिनेमा हॉल है, अब सिनेमा हॉल में आप ज़्यादा डायरेक्ट नहीं जा सकते सर, वहाँ पे आपको टिकट लेना पड़ेगा। तो जो आप टिकट लेते हो मूवी का वो होता है राइट टू एडमिशन, तो वही वो कह रहे हैं टिकट, ठीक है, एंट्री टिकट। तो वही वो कह रहे हैं सर्कस देखने जा रहे हो, डांस देखने जा रहे हो, थिएट्रिकल परफॉर्मेंस देखने जा रहे हो, ठीक है, इसमें ड्रामा है, बैलेट है, इमोशंस है, अत्याचार है, या फिर कोई अवार्ड फंक्शन है, ऑस्कर अवार्ड वगैरह आजकल दिए जाते हैं, आईफा अवार्ड दिए जाते हैं, कंसर्ट है, ठीक है, म्यूजिकल परफॉर्मेंस है। अभी दिल्ली में शायद दिलजीत दोसांझ जी आए हुए थे, पीटीएम पे आया था नोटिफिकेशन एक। कोई स्पोर्टिंग इवेंट है, धोनी जी से का कोई प्रोग्राम है, कुछ भी रिकॉग्नाइज स्पोर्टिंग इवेंट ट्वेंटी ट्वेंटी मैच खेला जा रहा है, या रिकॉग्नाइज स्पोर्ट इवेंट है, ठीक है। तो उसके लिए वो कह रहा है कि अगर ये जो भी आपको बताया गया ए बी सी डी, जो भी चीज़ें बताई जा रही हैं आपको ए बी सी डी, ठीक है, कलर थोड़ा चेंज कर देता हूँ, ए बी सी डी के अंदर जो भी बताया जा रहा है, अगर आप इसमें पाँच सौ रुपये पर पर्सन चार्ज करते हो तो इस पर जीएसटी नहीं है। अगर आपने पाँच सौ से ज़्यादा का चार्ज किया तो आपको जीएसटी यहाँ पे चार्ज करना होगा। ओके, उसके बाद है sir service by way of admission to protected monuments. Monuments क्या होता है सर? सर मान लिया आपको ताजमहल है, लाल किला है, अब या आर्कोलॉजिकल साइट्स है, ठीक है, तो वो कह रहा है कि अगर इन्हें प्रोटेक्शन की सर्विस दी जाती है, क्योंकि लोग जो जाते हैं वो सबसे महान का काम क्या करते हैं, एक्स लव वाई, ठीक है। अब वो क्या करते हैं, नालायक लोग वहाँ पे अपना नाम छाप के आ जाते हैं, अपना पूरा इतिहास कि हम कब मिले थे, क्या मिले थे, हम आएंगे आने वाले फ्यूचर में तो अपने बच्चों को दिखाएंगे। तो सर ऐसे लड़कों और बच्चों से मतलब सावधान ही रखने के लिए कि कोई ख़राब ना हो, नुकसान ना हो, ठीक है। मुमताज़ के आगे अपनी गर्लफ्रेंड का नाम लिख के आते हैं लड़के, तो उस केसेस में क्या होता है कि उन्हें प्रोटेक्शन की ज़रूरत होती है, तो ऐसी प्रोटेक्शन की सर्विस में वहाँ पे जीएसटी चार्ज नहीं किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद सर यहाँ पे है सेवेंटी नाइन, सेवेंटी नाइन है कि भैया जू वगैरह की आप जा रहे हो देखने, कोई museum, national park, wild life sanctuary, tiger reserve और जू, तो सर इस केस में भी जब आप, अ, चिड़ियाघर वगैरह और ऐसी जगह जाते हो तो इसमें भी जीएसटी चार्ज नहीं होता, ठीक है सर, ओके। इसके बाद sir skill development services, fast fast reading करूंगा सर, मेरे साथ करते जाइएगा, इससे फास्ट आप खुद से नहीं पढ़ सकते सर, इसलिए मेरे साथ करिएगा। सेवेंटी पढ़ लेते sir. Assessing body empanelled centrally by the Director General of Training, Ministry of Skill Development and Entrepreneurship by way of assessment under the Skill Development Initiative Scheme. Sir इसका मतलब क्या है कि भैया देखो, गवर्नमेंट चाहते हैं, मोदी जी ने क्या कहा है कि हमारे देश में सबसे ज़्यादा युवा पीढ़ी है आज के टाइम में, और यंग जनरेशन आज के टाइम में भारत में सबसे अधिक है, तो वो स्किल ग्रोथ करवाते हैं। स्किल डेवलपमेंट इनिशिएटिव स्कीम मतलब कि भैया, और वर्ड है सर एंटरप्रेन्योरशिप, यानी हम ये नहीं चाहते कि आप नौकरी करो, हम ये चाहते हैं आप अपना व्यवसाय करो। तो इस चीज़ की जो आपको ट्रेनिंग दी जा रही है और गवर्नमेंट के ऑथराइज्ड किसी भी, अ, यूनिट के थ्रू दी जा रही है, तो इसमें एग्जेम्पशन रखी गई है, आपसे यही सिखाया जा रहा है आपको यहाँ पे, उसमें जीएसटी नहीं है। उसके बाद एनी सर्विस प्रोवाइडेड बाय, कौन कौन दे रहा है, नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन, तो इसको आप शॉर्ट में एन डी, एन एस डी सी भी कह सकते हो आप यहाँ पे, एन एस डी सी। उसके बाद है सेक्टर काउंसिल, उसके बाद है सेक्टर काउंसिल की एजेंसी जिसे अप्रूव्ड किया गया है, ठीक है, नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन। उसके बाद ट्रेनिंग पार्टनर है कोई भी आपके, तो इन सब में ये सर्विस दे रहे हैं। इन रिलेशन टू क्या सर्विस दे रहे हैं सर, ये ऐसे प्रोग्राम चला रहे हैं, इंप्लीमेंट करवा रहे हैं, ठीक है, ताकि नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन मतलब कि भारतीय जो युवा है उनकी स्किल डेवलप हो सके, जैसे टाइपिंग का काम सिखाना, लैपटॉप ठीक करना सिखाना, रिपेयरिंग वगैरह करना सिखाना, या कोई वोकेशनल कोर्स है जैसे इंग्लिश बोलना वगैरह सिखाना। तो इन सब में कोई भी अदर स्कीम इंप्लीमेंट की जा रही है national skill development corporation. Sir मुझे तो एक ही वर्ड यहाँ पे हाईलाइट लग रहा है, नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन। अगर ये एग्जाम में दिख जाए तो ये अगर कोई सर्विस दे रहा है किसकी सर, स्किल इंप्रूवमेंट की, तो उस पर जीएसटी चार्ज नहीं होगा। एग्जाम के लिए यही याद रखना है। ओके, यहाँ तक आपको पढ़ा दिया था। अब सर कुछ चीज़ें रह गई हैं, ठीक है, उन चीज़ों को देख लेते हैं क्या क्या रह गया है, उसके अकॉर्डिंग फिर हम अपनी स्टडी आगे करते हैं।
चलिए सर स्टार्ट करते हैं बैंकिंग एंड फाइनेंशियल सर्विसेज से। सर ये कह रहे हैं services by Reserve Bank of India, यानी अगर कोई भी service Reserve Bank of India दे रहा है तो वो क्या है, एग्जेम्पशन में, वो मतलब अपनी सर्विसेज पे जीएसटी नहीं लगाएंगे क्योंकि उसे एग्जेम्पशन में रखा गया है। गुड, समझ में आ गया सर। अगला sir, services by way of extending deposit, loans और advances is so far as the consideration is represented by way of interest और डिस्काउंट। कि सर देखो, मान लो डिपॉजिट हो रहा है, ठीक है, या फिर लोन दिया जा रहा है या एडवांसेस दिए जा रहे हैं, तो बैंक ये सब काम फ्री में नहीं कर रहे, इसके बदले में वो इंटरेस्ट या तो आपसे चार्ज करते हैं या तो आपको किसी टाइप का डिस्काउंट वगैरह लेते हैं, ठीक है, ऐसा होता है, ठीक। तो सर एक चीज़ ना आपको सिखाई गई थी, पैसे से पैसा कमाना, पैसे से पैसा कमाना। हमें मालूम है कि आरबीआई यहाँ पे पैसे से पैसा कमा रही है, लेकिन ये उसकी नॉमिनल फीस होती है ताकि बैंक वगैरह अपना खर्चा चला सके, तो इसे उन्होंने एग्जेम्पशन में रखा है। किसको सर? इंटरेस्ट और डिस्काउंट को, जो कि वो चार्ज करती हैं। किसके ऊपर चार्ज करती है सर? डिपॉजिट्स पे, लोन पे या एडवांसेस पे। बट एक चीज़ जो यहाँ पे आपको हाईलाइट करनी है, other than interest involvement credit card services, but जो क्रेडिट कार्ड की जो सर्विसेज में जो इंटरेस्ट लिया जाता है वो टैक्सेबल है। तो आप यहाँ पे लिख लोगे टैक्सेबल क्या है सर, यहाँ पे interest on credit cards, credit cards पे जो इंटरेस्ट चार्ज किया जाता है आपसे, क्योंकि आपने क्रेडिट कार्ड वगैरह यूज़ किए, तो वो टैक्सेबल रहता है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या याद रखना है, सेल, सेल और परचेज ऑफ फॉरेन करेंसी अगर कर रही है बैंक तो फिर वो एग्जेम्पशन में रखा गया है, ओके। बट सर यहाँ पे क्या लिखा है, अमंगस्ट बैंक और authorise dealers of foreign exchange amongst bank and such dealers, यानी ये लोग कौन होने चाहिए, ए ऑथराइज डीलर्स होने चाहिए। ऑथराइज डीलर्स कौन होंगे, जिसे गवर्नमेंट परमिशन देती है, और बी आप यहाँ पे कह सकते हो कि ये कौन होंगे, ये बैंक होंगे, ठीक है, ओके। मतलब बैंक ऑथराइज डीलर से या बैंक ऑथराइज डीलर से या डीलर्स ऑथराइज बैंक से अगर कर रहे हैं फॉरेन एक्सचेंज, तो फॉरेन एक्सचेंज मतलब फॉरेन करेंसी को आपस में एक्सचेंज, तो फिर यहाँ पे उसे एग्जेम्पशन में रखा गया है। आगे क्या है सर, ये सर एग्जाम के लिए रिलेवेंट है सर, मैं इसे कहूँगा जीरो स्टार। जीरो स्टार मतलब एग्जाम में रिलेवेंट नहीं है, लेकिन फिर भी एक बार पढ़ लेते हैं। सर इसमें क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। मान लीजिए मैं शर्ट लेने गया किसी मॉल में, ठीक है, मुझे शर्ट पसंद आ गई, कहाँ पर सर, मॉल वगैरह जो होते हैं वहाँ पे। अब वहाँ पे मेरे पास कैश था नहीं, नहीं था। मैंने अपना क्या किया, एटीएम कार्ड जो होता है वो निकाला और वहाँ से एक शर्ट खरीदी जिसकी वैल्यू थी अट्ठारह सौ। तो ये जो वैल्यू अट्ठारह सौ रुपये है, इस पर जीएसटी नहीं चार्ज किया जाएगा। सर इस पे जीएसटी नहीं चार्ज किया जाएगा? नहीं। अब देखो क्या ये कह रहा है, अब देखो मेरे शब्दों को सुनना, ये पूरा जो गेम है ना ये समझ में ही नहीं आता आधे ज़्यादा लोगों को, आपको समझना है। <clears throat> मान लीजिए, मान लीजिए यहाँ पे एक बंदा है राम, जिसका वो मॉल है, ठीक है। मैं वीएम सर वहाँ पे जाके परचेज कर रहा हूँ, ठीक है। मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे जाके शर्ट जो है वो, ये मान लो एक शर्ट का डिज़ाइन है जो भी है सर, ये तो पूरे के पूरे आप ही लग रहे हो <laughs> शर्ट है, ठीक है, शर्ट का डिज़ाइन मैंने परचेज किया। तो क्या हुआ, अब मेरा जो बैंक है, मैं अपने बैंक से बोल रहा हूँ by my using ATM card, मैं कह रहा हूँ कि भाई मुझे पैसे की ज़रूरत है। मैंने, उसने पूछा किसको देने, उसने बोला कि भैया मुझे राम को पैसे देने हैं। उसने कहा अच्छा ठीक है। तो सर अब देखना ये क्या कह रहा है, यहाँ पे देखना सर ये क्या कह रहा है, पकड़ना लाइंस को पकड़ना, काम आएगी सर। कह रहा है services by an acquiring bank, वो बैंक जो ये वाला बैंक है मेरा, मान लो ये सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया है, acquiring bank to any person in relation to settlement of an amount, यानी राम को सेटलमेंट के बदले में जो पैसे मिल रहे हैं, जैसे कि मैंने अट्ठारह सौ रुपये का शर्ट खरीदा, up to two hundred thousand in a single transaction, कि मान लो सिंगल ट्रांजेक्शन में उसे दो हज़ार तक पेमेंट कर रहा हूँ, तो मैं कितनी कर रहा हूँ, अट्ठारह सौ कर रहा हूँ। Transacted through credit card, debit card और चार्जेस कार्ड और अदर पेमेंट कार्ड सर्विसेज। तो अगर मैं ये कर रहा हूँ तो भैया ये एग्जाम्पशन में रखा जाएगा। ये किसके लिए कहा गया है, मेरे लिए या राम के लिए या बैंक के लिए? सर ये बैंक के लिए कहा गया है कि बैंक अगर अपने कस्टमर का सेटलमेंट करवा रहा है अपने डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या किसी भी कार्ड के थ्रू जिस पे चार्ज लगाया जाता है, तो वो जो चार्जेस वो ले रही हैं VINIT MISHRA SIR से या किसी से भी पेमेंट के बदले में, तो उसे एग्जाम्पशन में रखा गया है। सर क्या एक्सप्लेनेशन पढ़नी है? भैया मत पढ़ना, टाइम नहीं इतना। ओके सर ये नया आया है क्या? ये सर मार्केट में ये नया आया है, अमेंडमेंट ये अपने साथ लाया है, ठीक है सर। इसे पढ़ना है, उसी के साथ ये हमारा टॉपिक खत्म हो जाएगा। यहाँ पे पढ़ना सर, एक एक करके पढ़ना। Service by intermediary of financial services located in multi services SEZ with international financial service status to a customer located outside India for international financial services in currencies other than Indian rupees. Sir देखो एक एक करके शब्दों को समझते हैं। सबसे पहले तो इसमें एक बार आ रहा है इंटरमीडिएरी। इंटर ये इंटरमीडिएरी क्या होता है भैया, तो पहले ही समझ लो। Who is permitted to recognise as such by the government, जिसे गवर्नमेंट ने रिकॉग्नाइज किया है, of India in any regulator appointed for regulation of IFC।
यानी इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस को रेगुलेट करवाने के लिए जो भी रिकॉग्नाइज्ड बॉडी होती है, जो गवर्नमेंट ने ऑथराइज किया है, उसे इंटरमीडिएरी कहते हैं। Who is treated as a person resident outside India under the foreign exchange management, कि फेमा के अंतर्गत, ठीक है, फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट के अंतर्गत अगर कोई बंदा आउटसाइड रह रहा है तो उसे इंटरमीडिएरी कहते हैं। Who is registered under the insurance regulatory and development authority, जो इंश्योरेंस रेगुलेटरी और डेवलपमेंट अथॉरिटी के अंतर्गत है, ठीक है, ओके। <clears throat> और who is promoted as such security and exchange board of India under the security and exchange board of India, यानी सेबी के अंतर्गत है। तो ये चीज़ें बताई गई है कि भैया ये लोग कौन है, इंटरमीडिएरी। सर क्वेश्चन आ सकता है इसके ऊपर? नहीं सर, क्वेश्चन इतने हाई लेवल का नहीं आता आपके एग्जाम में। इंटरमीडिएरी ये लोग हैं। अब सर प्रोविजन समझते हैं क्या कहते हैं। सर्विसेज बाय एन इंटरमीडिएरी, मतलब ये लोग सर्विसेज दे रहे हैं, ये जो चार लोग बताए हैं ये बाय, बाय एन इंटरमीडिएरी, मतलब ये लोग सर्विस दे रहे हैं ऑफ फाइनेंशियल सर्विसेज। कैसी सर्विसेज है सर? फाइनेंशियल सर्विसेज है, located in multi services S E Z, जो कि कहाँ स्थित है सर? सर जो कि एस ई जेड में स्थित है, जहाँ पे वो लोकेटेड कहाँ है वो एस ई जेड है, स्पेशल इकोनॉमिक जोन में। और किसको दे रहे हैं sir? International financial services centre को दे रहे हैं। Status to a customer located outside India, तो हम ये मान लेंगे जो कस्टमर है यानी जो इंटरमीडिएरी है जो कि एस ई जेड में लोकेटेड है, हम ये मान लेंगे कि वो भारत में नहीं रहता, भारत का बाहर का इंसान है, ठीक है। और जो भी उस ट्रांजेक्शन कर रहा है outside India for international financial services in currencies other than Indian rupee, और वो हम ये मान लेंगे कि वो इंडिया की करेंसी में एक्सचेंज ना करके दूसरी करेंसी में एक्सचेंज कर रहा है, ठीक है। सर एग्जाम के पर्पज से कैसे याद रखें? एग्जाम के पर्पज से देखो आप क्या करो, आप ये जो चारों हैं इन्हें ऐसे लिखो, ऐसे, ठीक है। ऐसे लिखने के बाद आप ये लिखो कि ये कौन है, इंटरमीडिएरी। सर अगर आपकी बुक में ना हो तो भी कोई बात नहीं, आप इसे लिख लो। ये कौन है, इंटरमीडिएरी, ठीक है। <clears throat> किसके सर? ऑफ फाइनेंशियल सर्विस। ये कौन सी सर्विस दे रहे हैं सर? सर ये फाइनेंशियल सर्विसेज दे रहे हैं, ठीक है सर, ठीक है। और in a multi services S E Z, यहां पे लिखो in a multi, multi services S E Z, ये कहां पे दे रहे हैं? In a multi service S E Z, ठीक है। किसके साथ सर? किसके साथ? विथ, विथ किसके साथ सर दे रहे हैं ये सर्विसेज? ये दे रहे हैं आईएफसी के साथ, ओके। फिर वो क्या कह रहे हैं? To a customer located outside India, status to a customer, IFC status to a customer located outside India. तो हम उस कस्टमर का स्टेटस देखेंगे, स्टेटस देखेंगे टू कस्टमर आउटसाइड इंडिया। अच्छा ठीक है, और क्या कहता है वो? फॉर इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विसेज, किसके लिए sir? For international financial services, international financial services के लिए। सर ऐसे लिखने से फायदा क्या है बाबू, याद रहेगा। पहला पॉइंट ये है, दूसरा ये है, तीसरा ये है, चौथा ये है, पांचवा ये है। तो सर अगर ये सारी चीज़ें फॉलो हो रही हैं तो समझ लो कि वो एग्जाम्पशन में हो जाएगा। तो सर एग्जाम में क्वेश्चन कैसे बनेगा? सर केस स्टडी हो जाएगी, इंटरमीडिएरी है, फाइनेंशियल सर्विस देते हैं। सर देखो इंटरमीडिएरी एक वर्ड हो सकता है अकाउंटेबल सर्विस, अकाउंटेबल सर्विस होगी तो सर टैक्स लग जाएगा जीएसटी का। ये कौन सी सर्विस है सर? फाइनेंशियल सर्विसेज की है, जो कि मल्टी सर्विसेज एसईजेड में दिया जा रहा है, ठीक है। किसके साथ सर? विथ आईएफएससी, ठीक है सर। स्टेटस क्या है सर कस्टमर का? आउटसाइड इंडिया माना जा रहा है फॉर इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विसेज, तो इसे एग्जाम्पशन में रखा गया है। फाइनली सर हमें समझ में आ गया। अगर नहीं समझ में आया तो सर छोड़ देना, आरटीपी एमटीपी करते समय देख लेना, शायद मेरे हिसाब से वहां पे ये एग्जाम्पशन दिखाई देगी इस समय जो आने वाला है। इतना काफ़ी है अभी, ठीक है, गुड। चलिए सर आगे पढ़ाइए सर।
दोस्तों इस पॉइंट में, पॉइंट नंबर नाइन में बैंकिंग एंड फाइनेंशियल सर्विस में ये जो टॉपिक हम अभी पढ़ रहे हैं, इसमें एक अमेंडमेंट आईसीआई ने इंट्रोड्यूस की है यहाँ पे, और ये आपके सिलेबस में इन्होंने इंट्रोड्यूस करके क्या कहा है ज़रा ध्यान सुनेगा कि ये कौन सी योजना है। एमसीक्यू के बेसिस पे इसको याद रखिएगा कि प्रधानमंत्री जनधन योजना, अगर कोई बैंकिंग कंपनी सर्विस दे रही है, सर्विस दे रही है, कैसी सर्विस दे रही है सर? सेविंग बैंक डिपॉजिट की। कौन सा अकाउंट होल्डर है जिसने सेविंग बैंक डिपॉजिट किया है, मतलब सेविंग अकाउंट में मतलब जिसने अपने पैसे जमा करवाए हैं, अगर ऐसी कोई सर्विस दी जा रही है प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंदर तो इसे एग्जाम्पशन में रखा गया है, इस सर्विस पे टैक्सेशन नहीं लगेगा। ओके, मतलब इस पे जीएसटी नहीं चार्ज करना है, ये आपको यहाँ पे याद रखना होगा।
ओके ओके ओके, चलो सर। अब सर ये थोड़ा सा है life insurance business services, sir इसको थोड़ा फास्ट पढ़ना, और मैं ये कहूँगा फास्ट रीडिंग देनी है इसको, ज़्यादा फास्ट मतलब इतना भी नहीं कि समझ में ना आए, समझ में आना चाहिए, फास्ट देना, एग्जाम ओरिएंटेड लेस इंपॉर्टेंट। थोड़ा सा इस पर थोड़ा सा तकल्लुफ रखिएगा थोड़ी देर में। तो सर थोड़ा सा स्पीड में पढ़िएगा, ठीक है, ये स्पीड वाला प्रोविज़न है क्योंकि इसमें इतना एग्जाम में पूछेगा नहीं, लेकिन टाइम बहुत लग जाएगा। सर एक चीज़ और सिखाऊं आपको, जब भी आप सीए एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि किस टॉपिक पे कितना टाइम अलोकेट करना है, क्योंकि जितना टाइम आप अलोकेट करोगे उतना ही आपके पास क्या होगी, स्केर्सिटी ऑफ टाइम होगी। और सीए करते समय आपको टाइम मैनेजमेंट आना चाहिए कि टाइम इतने अच्छी तरीके से मैनेज हो कि आप क्या कर सके सर, अपने एग्जाम को विद इन अ टाइम ख़त्म कर सके, रिवाइज कर सके और अगेन एक बार रिवाइज कर सके, ठीक है सर। चलिए स्टार्ट करते हैं।
Services of life insurance business provided by way of annuity under the national pension system. मतलब नेशनल पेंशन सिस्टम में क्या हो रहा है, सर्विस दी जा रही है लाइफ इंश्योरेंस के द्वारा, किसकी सर, एन्युटी पे की जा रही है, तो इसे एग्जाम्पशन में रखा गया है, ठीक। Services of life insurance business provided और agree to provided by the army, naval, air force और ग्रुप इंश्योरेंस फंड्स, ठीक है। ग्रुप इंश्योरेंस मतलब पूरे ग्रुप का एक साथ हो जाता है इंश्योरेंस। एयरफोर्स के लोग हैं, नवल है, आर्मी है, तो सर ये एग्जाम्पशन में रखा गया है। 29A, इसको थोड़ा स्टार लगा लेना, एक single star. Services of life insurance provided और agree to provide by the naval group insurance fund. Sir ये नवल वर्ड याद नहीं रख सकते आप, कुछ वर्ड याद रख लो यार, यहाँ पे जैसे आर्मी लिख लो आप, नवल लिख लो, ठीक है, एयरफोर्स लिख लो, ग्रुप इंश्योरेंस लिख लो, ग्रुप इंश्योरेंस फंड, तो इसे ये याद रखेंगे ना तो आपका हो जाएगा। ओके, उसके बाद services of life insurance business provided under the following scheme, Janshree Bima Yojana, Aam Aadmi Bima Yojana, life micro insurance product, ठीक है, वरिष्ठ पेंशन बीमा योजना, प्रधानमंत्री जी, जीवन ज्योति बीमा योजना, प्रधानमंत्री जनधन योजना, प्रधानमंत्री वय वंदन योजना। सर ये वाला जो है ना माइक्रो इंश्योरेंस प्रोडक्ट, इसमें एक लिमिट याद रखना कि बस 2 लाख तक का ही है तो ही एग्जामिशन है, ज़्यादा का हुआ तो टैक्सेबल हो जाएगा। सर इतना फास्ट पढ़ना है? जी हाँ जी, बस इसको हाईलाइट करते जाओ और जब एग्जाम में आए तो रीडिंग मार लेना। जहाँ पे कॉन्सेप्ट क्लियरिटी जरूरत थी मैंने वहाँ करवा दिया है पिछले पार्ट्स में। अगर आप डायरेक्ट ये पार्ट देख रहे हैं तो I am sorry sir, आप पिछले पार्ट्स देख के आइए तब ये क्लियरिटी मिलेगी आपको, ठीक है। जहाँ पे कम रीडिंग की जरूरत है मैं उतना ही करवाऊंगा वहाँ पे। उसके बाद है service provide by the specified body. कौन सी बॉडी है sir? Employee state insurance corporation. Sir ये जो ओल्ड सिलेबस में होंगे उन्होंने ईपीएफ एक्ट पढ़ा होगा, है ना, ईपीएफ एक्ट में ये पढ़ाया जाता था, ठीक है। तो ये क्या है सर, बस इतना नाम याद रखो कि भैया एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन। बहुत सारे बच्चे जो देख रहे हैं उन्हें पता होगा कि उनके पापा का ईएसआई कटता है, पीएफ कटता है, तो उसके अंदर जो एम्प्लॉय है, जो छोटे छोटे मजदूर हैं, उनके लिए भी मतलब उनकी हेल्थ खराब हो तो किसके पास जाए, तो एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई है जिसमें वो मंथली उनसे 200-500 रुपये लेते हैं, लेकिन जब वो बीमार होते हैं तो उनकी फैमिली का पूरा इलाज किया जाता है। उसी तरीके से सर पेंशन है कि भैया आप ज़्यादा तो नहीं दे सकते लेकिन थोड़ा थोड़ा अमाउंट तो वो दे ही सकते हैं, 100 200 500 हज़ार जो भी उनकी सैलरी है उसके अकॉर्डिंग उनके जो पैसे हैं वो पीएफ में जमा कर दिए जाते हैं। Service by coal mines provident fund, ठीक है सर, यही वर्ड याद रखना है बस। Service by national pension system, ठीक है sir. Service provide by IRDAI, insurance regulatory and development authority of India, to insurer, जो भी इंश्योरेंस करवाता है उसके लिए। Service provide by SEBI, security exchange board of India, ये सारी जो भी बॉडी है जो दे रही है वो एग्जाम्पशन में रखा गया है। उसके बाद है general insurance business services. Sir फटाफट पढ़िए सर, ये टाइम वाली नहीं है sir. Okay, services of general insurance business कैसे कैसे हैं सर, कौन कौन से इंश्योरेंस सर याद रखना है? नहीं सर, ओनली रीड, ये रीड वाले पॉइंट है सर, इधर याद नहीं करना। Hut insurance scheme, cattle insurance, Under Swarna Jayanti Gram Swarozgar Yojana, scheme for insurance of tribals, Janata personal accident policy, group personal accident policy, agriculture pump set, field well insurance, premium collected and export credit insurance. Sir क्या समझना है? नहीं सर, बस रीड करना है इस लेवल पे, क्योंकि आपको एग्जाम देना है, ठीक है। ये रीडिंग वाले टॉपिक है, मैं पहले बता रहा हूँ। Restructure weather based crop insurance scheme, Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana, Jan Arogya Bima policy, pilot scheme, seed crop insurance, central sector scheme, cattle insurance, universe health insurance scheme, Rashtriya Swasthya Bima Yojana, coconut palm insurance scheme, Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana, Niramaya health insurance scheme, ठीक है। बस सर ऐसी स्पीड में से एक बार पढ़ लेना, एग्जाम में ये क्वेश्चन आएगा ही नहीं, पहले बोल रहा हूँ मैं, लेकिन फिर भी हम एक रीडिंग कर रहे हैं कि हाँ हमने सिलेबस पूरा पढ़ा है। उसके बाद है sir services by way of reinsurance of the reinsurance scheme specified in serial number 35 और 36, ठीक है सर, इतना भी रिलेवेंट नहीं है, ठीक है, ओके। उसके बाद इसने क्या कहा सर, री इंश्योरेंस। री इंश्योरेंस मान लो एक इंश्योरेंस कंपनी है एक्स, दूसरी है वाई, मैक्सिमम दोनों को 500 ही इंश्योरेंस ही अलाउ कर सकते, इसका इसके बाद 600 आ गया, तो ये 500 रख के जो एक्स्ट्रा 100 है वो अगले वाले को अलॉट कर देता है, इसको बोलते हैं री इंश्योरेंस। ये सर आप इंश्योरेंस कंपनी में ग्रुप 2 जो है उसमें आप सीख लोगे, तो यहाँ परेशान होने वाली बात नहीं है। उसके बाद है sir pension scheme. Pension scheme कौन कौन सी है? Service by way of collection और distribution, collection of contribution under the Atal pension Yojana. Exam में क्या याद रखना है sir? Atal pension Yojana, that's it. Services by way of collection of contribution under any pension scheme of state governments, ठीक है, ओके। अब देखते हैं सर कुछ बचा नीचे। उसके बाद service provide to government, government को जो सर्विसेज दी जा रही है, ओके। इसके बाद कुछ बचा, ये बचा। उसके बाद हमने लास्ट में पढ़ लिया था यार, यहाँ तक पढ़ लिया है, चलो ये थोड़े से रह गए, फटाफट करते हैं, फिर इस चैप्टर को आज फिनिश ही कर देते हैं। Service provided to government, sir word है टू गवर्नमेंट, मतलब गवर्नमेंट नहीं दे रही है, हम गवर्नमेंट को दे रहे हैं, ठीक है। Pure services provided to government, ठीक है, प्योर मतलब गवर्नमेंट को ही दी जा रही है। प्योर सर्विस एक्सक्लूडिंग क्या क्या एक्सक्लूड है sir? Work contract service, other composite supply involving supply of any goods, ठीक है सर, इस चीज को शामिल नहीं किया जाएगा। Provided by to central government, state government, union territory और अ लोकल अथॉरिटी टू और अ गवर्नमेंट अथॉरिटी और अ गवर्नमेंट एंटिटी, ठीक है। बाय वे ऑफ क्या सर्विस है सर, क्या क्या सर्विस है? In relation to any function interested to a panchayat, ठीक है सर, वर्ड याद रखना है panchayat. In relation to any function interested to municipality, ठीक है, ये दो सर्विसेज अगर गवर्नमेंट को दी जा रही है तो ये एग्जाम्प्ट है, बस ये याद रखना है। क्या सर ये याद रखना है? एक गोली मारो यार, इतना काफी है, ठीक है। पंचायत या म्यूनसिपालिटी की सर्विस अगर किसको दी जा रही है तो आप याद रख सकते हो, पंचायत या म्यूनसिपालिटी, ये सर्विस अगर गवर्नमेंट को दी जा रही है तो ये एग्जाम्प्ट है। उसके बाद है composite supply of goods and services to government. अच्छा जी, composite supply of goods and services in which the value of the supply of goods constitute not more than 25%।
सर इसमें जो गुड्स है वो 25% से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। Of the value of the said composite supply. मान लो कोई भी सर्विस दे रहे हो आप, उसमें गुड्स भी और सर्विस भी है, तो उसमें गुड्स की वैल्यू 25% से ज़्यादा की नहीं होनी चाहिए। ओके, तो सर ये स्टार लगा लेना और 3 स्टार तो लगा ही लेना यार, अच्छा है। अगर आपकी बुक में नहीं है तो लिख लेना सर, परेशान मत होना, ठीक है, परेशान नहीं होने वाली बात होती है। एक पेज लगाओ अपनी बुक में और लिख लो इसे। Provided to the central government, state government और यूनियन टेरिटरी और लोकल अथॉरिटी और अ गवर्नमेंट अथॉरिटी और अ गवर्नमेंट एंटिटी। मतलब क्या हो रहा है सर, गवर्नमेंट ने गवर्नमेंट को दिया, ऐसे याद रखो आप, गवर्नमेंट ने गवर्नमेंट को दिया तो भी एग्जाम्पशन ही। By way of any activity panchayat और म्यूनसिपैलिटी दे रहे हैं तो भैया एग्जाम्प्ट है, ठीक है, खत्म। Services provided by fair price shop, sir ये क्या है, एग्जाम ओरिएंटेड हल्का सा याद रखना। फेयर प्राइस शॉप वो होती है सर, राशन की जो दुकानें होती हैं, ये देखो सर, एक, एक फिल्मों में डायलॉग आता है, गरीब, लाचार, ऐसे वर्ड वर्ड आते हैं लोगों के लिए, बट ऐसा नहीं बोलते, भगवान ने सबको बनाया और सब भगवान का हर जो बनाया हुआ एक कोई भी इंसान है वो अपने आप में एक बहुत बड़ा कुदरत का करिश्मा होता है, ठीक है सर। भगवान की पावर सबके पास है और इस दुनिया में कोई गरीब नहीं होता। सर एक बात कहूँगा, कुछ बच्चे हैं मैसेज करते हैं, sir I am very poor, how I study. Sir पहली बात, जब तक आपके दिमाग में ये है ना कि मैं पुअर हूँ, तब तक तो सर आप कभी पढ़ ही नहीं पाओगे। आप ये कहो कि I don't have resources right now, but after ultimate time I get ultimate what other peoples know and have. अपने लिए थोड़ा सा अच्छा पॉजिटिव बोला करो, ठीक है। तो ये मतलब ऐसे लोग हैं जिनको राशन वगैरह खरीदने के लिए थोड़े से पैसे कम पड़ जाते हैं, तो गवर्नमेंट एक राशन की दुकान यहाँ पे खोल देती है, वहाँ पे इन्हें सस्ते रेट पे, मान लो बाहर अगर 20 रुपये के जी अगर राइस मिल रहा है, ठीक है, मान लेते हैं, तो इन्हें 5 रुपये के जी के हिसाब से गवर्नमेंट अवेलेबल करवा देती है। That is fair price shop. तो इस पर तेल वगैरह, राशन वगैरह, चावल वगैरह ये सब बेचा जाता है। ओके, उसके बाद service provided by the central government, state government, union territory under insurance scheme. Insurance scheme में अगर ये गवर्नमेंट को सर्विस दी जा रही है, एग्जाम्प्ट है। अंडर एनी ट्रेनिंग प्रोग्राम दिया जा रहा है, कोई ट्रेनिंग वगैरह दी जा रही है, ठीक है सर, एग्जाम्प्ट है। Okay, by the GSTN. GSTN क्या होता है sir? Goods and service tax network, यानी कई बार मान लो आपको अपनी रिटर्न फाइल करना नहीं आता तो आप इनके पास जा सकते हो या आपके रिटर्न फाइल करवा देंगे, दैट्स इट, ठीक है सर। ये सर्विस गवर्नमेंट को दी जा रही है, एग्जाम्प्ट है। और सर, और sir leasing services, sir exam oriented मेरे को तो नहीं लगता, लेकिन फिर भी हम पढ़ेंगे एक बार। लीजिंग का मतलब क्या होता है सर कि आप एक बार में नहीं खरीद सकते, इसलिए आपको इंस्टॉलमेंट में, ठीक है, इंस्टॉलमेंट में सर्विस दी जा रही है, तो उसके ऊपर ये बताया गया है। अपफ्रंट अमाउंट, अपफ्रंट अमाउंट मतलब जो शुरुआत में दी जाते हैं, मुंह दिखाई, जिसे कहते हैं ना मुंह दिखाई, कॉल्ड एज प्रीमियम, सलामी, कॉस्ट, प्राइस, डेवलपमेंट चार्जेस और by any other name, payable in respect और सर्विस बाय वो granting a long term lease of 30 years. आपकी लीज कितनी है सर? 30 साल तक की है और उससे ज़्यादा की है। ऑफ इंडस्ट्रियल प्लॉट, आप प्लॉट ले रहे हो sir, plot for development of infrastructure, आप इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए प्लॉट ले रहे हो, फाइनेंशियल बिजनेस के लिए ले रहे हो, Undertaking or any other entity having 50% or more ownership of central government. Sir main क्या है इसमें कि गवर्नमेंट में का इसके पास, मतलब गवर्नमेंट ने इसमें 50% या उससे अधिक की होल्डिंग कर रखी है, तभी इसे एग्जेम्प्ट किया गया है। अब आप समझ जाओ कि इसे कैसे याद रखना है, ठीक है, कि आपको लीज की फैसिलिटी दी जा रही है। जैसे एक फरीदाबाद में अभी शायद सेक्टर 28 है, किसी ने बताया मुझे कि सेक्टर 28 में गवर्नमेंट जो है प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत लीज पे मकान वगैरह अवेलेबल करवा रही है। तो प्रधानमंत्री आवास योजना ऑब्वियसली गवर्नमेंट का 50% से ज़्यादा का स्टेक होल्डिंग होगी, तो वो वहाँ पे जो अवेलेबल करवा रहे हैं फैसिलिटी उस पर जीएसटी नहीं चार्ज होगा। उसके बाद है services of leasing of asset, यहाँ से स्टार्ट करते हैं 43, services of leasing of assets, rolling stock, rolling stock assets including wagons, coaches, locos and Indian Railways Finance Corporation. तो हमें किस पे याद ध्यान देना है सर? इस पे, और इसी के साथ ये खत्म हो जाता है। सर अब कुछ बचा क्या? लो सर अब सब सारा खत्म हो गया।
फ्रेंड्स नाउ हमारी जो भी एग्जाम्पशन के टॉपिक थे, एग्जाम्पशन के टॉपिक जो भी थे हमारे according to you can say ICAI study mat हमने कवर कर लिया है, ठीक है। नाउ हम क्या करने वाले हैं, नेक्स्ट पार्ट में हमारी आरटीपी जो है उसमें जो अमेंडमेंट गिवन है हम उसको ऐड ऑन करेंगे नेक्स्ट पार्ट में। तो जो भी रिलेवेंट मुझे पॉइंट लगेगा कि आपके एग्जाम में आ सकता है, अपकमिंग एग्जाम, जो भी आपके अपकमिंग एग्जाम के अकॉर्डिंग जो भी आरटीपी में अमेंडमेंट है वो मैं ऐड ऑन करवा दूंगा यहाँ पे, ठीक है सर। जो कि स्टडी मैट में कवर्ड नहीं है लेकिन आरटीपी में कवर्ड है, वो मैं नेक्स्ट लेक्चर में आपके लिए डिस्कस करके दूंगा। उसके बाद हम आईटीसी करेंगे सर। आईटीसी के बाद हमारा पेमेंट इन जीएसटी रह गया जिस पे हमारे एक लेक्चर में काम बन जाएगा। आईटीसी है, आईटीसी अराउंड 3 टू 4 लेक्चर या 5 कह लो, 5 लेक्चर इस पे लगेंगे और हमारा जीएसटी जो है वो ख़त्म हो जाएगा। तो ये दो चीज़ें रह गई हैं, बाकी हमारा जीएसटी जो है पूरा ख़त्म हो गया है। Okay, thank you and God bless you.